राजस्थान का नाम आते ही कुछ लोगों के मन में बैठ जाता है रेगिस्तान, रेत के टीले, धूल भरी आंधियां, सब जगह सूखा ही सूखा, पेड़ नाम की तो कोई चीज नहीं। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको ऐसी जगह ले चलेंगे जहां पर आपकी ये जो कल्पना है बिल्कुल ही बदल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान ऐसा नहीं है। राजस्थान में भी बहुत ही ज़्यादा प्राकृतिक विविधता है। कहीं रेतीले टीले मिल जाएंगे तो कहीं हरी भरी वादियाँ भी आपको देखने को मिल जाएगी। जैसलमेर जैसा रेगिस्तान है तो उदयपुर जैसा पहाड़ी इलाका और झीलों की नगरी। ऐसा ही एक डेस्टिनेशन राजस्थान में स्थित है जिसका नाम है bheel beri waterfall या भील बेरी झरना। जी हाँ दोस्तों, यह भील बेरी झरना पाली और Rajsamand की सीमा के बीच में स्थित Todgarh Raoli अभ्यारण्य में स्थित है। यहाँ की प्राकृतिक छटा मनोरम है, बहुत ही सुंदर दृश्य है। यहाँ मुख्य मार्ग से चार किलोमीटर अंदर वन में कच्चा रास्ता है। इस रास्ते पर जाने के लिए या तो आपको पैदल चलना होगा या आपको बड़े टायर वाली जीप जैसी गाड़ी लेकर चलना होगा। पैदल चलना थोड़ा रिस्की इसलिए रहता है क्योंकि यहाँ पर भेड़िए, पैंथर, भालू, बंदर जैसे जंगली जानवर पाए जाते हैं। यहाँ का मौसम बारिश के दिनों में बहुत ही अच्छा हो जाता है। चारों तरफ हरियाली ही हरियाली नजर आती है। पहाड़ी इलाका होने से काफ़ी ठंडा भी रहता है, लेकिन यहाँ घूमने के लिए सबसे उपयुक्त जो समय है वो है अगस्त से लेकर अक्टूबर के बीच, क्योंकि इस समय बारिश हो जाती है, हरी भरी पहाड़ियाँ नजर आने लगती है और जो प्राकृतिक झरना है वो भी अपने फुल वेग से चलने लगता है। दोस्तों, यहाँ जीप से पहुँचने के बाद भी आपको डेढ़ से दो किलोमीटर के लगभग पैदल सफ़र करना पड़ता है और यहाँ बड़ा रास्ता नहीं है, पगडंडी जैसा रास्ता ही है। बड़ा रास्ता बन जाता तो शायद इसकी जो ब्यूटी है, नेचर की प्राकृतिक छटा है, वो गायब हो जाती। इसलिए यह वन विभाग वालों ने एक ऐसी व्यवस्था कर रखी है जहां लोगों की भीड़ न लगे, प्राकृतिक सौंदर्य को नुकसान नहीं पहुंचे।
चलिए पैदल चलते चलते हम थोड़ी देर में आपको दिखाएंगे bheel beri waterfall, जहां ऊंचाई से पानी गिरता है, बहुत ही ठंडा पानी है। उससे पहले दोस्तों आप देख लीजिए, ये जो रास्ते हैं बिल्कुल पगडंडी से है, और अगर बारिश हो रही होती है तब हमें थोड़ा सावधान रहना होता है, क्योंकि इसके मौसम में फिसलन भी होती है और चट्टानें खिसकना का भी डर थोड़ा बना हुआ रहता है। फिर भी प्राकृतिक छटा का आनंद लेना है, और वो भी राजस्थान में शिमला जैसा आनंद अगर आपको लेना है तो आपको आना ही पड़ेगा इस सुंदर सी छोटी सी जगह, जहाँ पर छोटे छोटे झरने तो हर समय बहते रहते हैं। बारिश के मौसम में यहाँ आपको छोटी छोटी नदियाँ, छोटे छोटे झरने हर तरफ नजर आ जाएंगे। इस वन में बहुत सारे फलदार पेड़ भी है, जैसे सीताफल है, अमरूद है, आम है, और ठंडी सुंदर बहार में घूमने का आनंद कुछ और ही होता है दोस्त। प्राकृतिक चीजों का जो आनंद भीलबेरी में आपको देखने को मिलेगा वो राजस्थान में तो शायद कहीं नहीं मिलेगा। ये जो सफेद सी लाइन दिखाई दे रही है बीच में, वहीं पर झरना स्थित है। चलिए दोस्तों, पैदल चलते हुए और आगे बढ़ते हैं। यहाँ जंगल में खाने पीने के लिए आपको कुछ नहीं मिलेगा, ना किसी तरह की यहाँ कैंटीन है, ना पानी की सुविधा। इसीलिए रास्ते में थकान और भूख मिटाने के लिए अपने कंधों के पीछे बैग भरकर ही चलना दोस्तों। साथ में आपका अच्छा कैमरा भी लेके चलना और ग्रुप में चलना, क्योंकि पहाड़ी इलाके में मोबाइल टावर गायब हो जाता है और ऐसे में आप अगर बिछड़ गए तो मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। बिछड़ेंगे नहीं दोस्तों, ग्रुप में चलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों का थोड़ा ध्यान रखें, बच्चों को सावधानी से चलने के लिए कहें। फिसलन भरा मार्ग है, उबड़ खाबड़ मार्ग है, लेकिन है शानदार। चलिए दोस्तों, आपको दिख गया होगा ये हमारा दूध सा सफेद बहने वाला झरना bhil beri waterfall. ऊपर से गिरते हुए पानी बिल्कुल साफ दिखाई देता है, लेकिन जो नीचे के टैंक में स्टोर पानी है उसमें थोड़ा सा फिसलन है, इसीलिए आपको नहाते वक्त पूरी सावधानी रखनी होगी। पैर फिसलने से आपको चोट भी आ सकती है।
अतः इसमें नहाने से पहले एक दूसरे का हाथ पकड़ लें और धीरे धीरे नहाएं। देखिए दोस्तों, राजस्थान में पाए जाने वाला ये भील बेरी झरना कितना मनोरम दृश्य है। हम थोड़ा लेट पहुंचे थे अक्टूबर के महीने में, इसलिए थोड़ा पानी कम हो गया। बाकी यहाँ पानी भी बहुत वेग से बहता है। इतनी सुंदर छटा राजस्थान में देखते ही राजस्थानियों के बारे में, राजस्थान के बारे में जो बनी हुई आपकी इमेज है वो बिल्कुल ही बदल जाएगी। जय हिंद।